अस्सलाम वालेकुम एंड welcome to QANOON BOLTA HAI with barrister Fatima Shaheen. नाजरीन, बहुत सारे लोगों को इस बात का इल्म ही नहीं है कि पंजाब में रिसेंटली एक कानून पास हुआ है by the name of the Punjab Employment of Persons with Disabilities Act 2022। ये कानून जो है किस तरह से on ground differently abled persons को एम्पावर करता है, इसके बारे में अपने आज के शो में हम बात करेंगे। एक बहुत बेसिक लेवल पे हमारी एक कोशिश होगी कि हम आपको बताएं कि जब हम इस कानून की बात करते हैं तो इस कानून में किस तरह से डिफरेंटली एबल्ड लोगों को डिफ़ाइन किया गया है, किस तरह से ये कानून पहली दफ़ा कहता है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप डिफरेंटली एबल्ड लोगों के राइट्स, मोर स्पेसिफिकली उनका राइट टू प्रिवेसी जो है उसको प्रोटेक्ट करें। इसी तरह से ये कानून ये भी कहता है कि जहाँ पे उनकी एजुकेशन का राइट है वहाँ पे ये बहुत ज़रूरी है कि आप इंश्योर करें कि राइट जो है उनको दिया जाए एंड ये इंश्योर किया जाए कि एजुकेशन जो है वो उनके लिए इंक्लूसिव और एक्सेसिबल हो। इसी तरह से ये कानून ये भी मैंडेट करता है कि जहाँ पे हमने ये इंश्योर करना है कि हम सोशली एम्पावर करें डिफरेंटली एबल्ड लोगों को, वहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि उनका एक्सेस टू पब्लिक स्पेसेस जो है उसको फैसिलिटेट किया जाए। अ, किस तरह से इस कानून को हमने ओवरऑल इवॉल्व होते हुए देखा है, किस तरह से हम पॉसिबली एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम इस कानून को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करेंगे, इन तमाम इशूज़ पे अपने आज के शो में हम बात करेंगे। और इन पे बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं बैरिस्टर हारिस अजमत साहब, जो कि एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। अस्सलाम वालेकुम sir and welcome to the show. उनके साथ तशरीफ़ फरमा है मोहम्मद अली, जो कि डिसेबिलिटी राइट्स एक्टिविस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to the show. And via telephone line हमें ज्वाइन करेंगी मिस सना खुर्शीद, अ, जो कि अगेन डिसेबिलिटी राइट्स एक्टिविस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम जी and welcome to the show. Sana, मैं चाहूँगी प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो आपसे करें। आपसे बेसिकली ये जानना चाहूँगी किस तरह से आपने लिटिगेशन को परसू किया, किस तरह से आपने मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स को जो है बेसिकली इंगेज किया एंड then finally हमारे पास आज पंजाब में ये कानून मौजूद है। किस तरह से आपकी ये जर्नी रही टू गेट this law, उसके बारे में नाज़रीन को बताएं।
एक दिन मैं एक रेस्टोरेंट में जा रही थी तो वेटर्स ने सीधा मुझे लिफ्ट करके गए और एक वेटर का ना पैर स्लिप कर गया और मुझे लगा बस मैं अभी गिर गई। और उस माइक्रो सेकंड में ना एक पूरी इस फिल्म मेरे चली मेरे एक्सीडेंट की, और मैंने सोचा कि अब फिर से वही हाल होगा, मेरी फिर से मजीद कोई चीजें टूटेंगी, मैं हॉस्पिटल में जाऊंगी and I will have to go through that same trauma again. बस खैर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह मैंने बचा लिया, मैं गिरी नहीं। और फिर बस वहीं हम गए, मैं अली चुगताई जो मेरे एडवोकेट हैं वो मेरे साथ ही थे उस वक्त, तो हमने, मैंने अली से कहा अली प्लीज कुछ करते हैं, लॉ क्या, मैं भी हूँ तो लॉयर ही, बट वो प्रैक्टिसिंग लॉयर थे। तो बस इसी तरह सिलसिला शुरू हुआ, हमने हर जगह लेटर लिखने शुरू किए। लेटर्स के जवाब तो हमें आ जाते थे एक्नॉलेज करने के लिए कि जी आप बहुत अच्छा आपने सवाल उठाया, आपने बहुत अच्छा पॉइंट रेज किया है, मगर अनफॉर्चुनेटली उसकी कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई।
बस फिर वहीं से सिलसिला शुरू हुआ। हमने पहली पिटिशन फाइल की हाई कोर्ट में, क्योंकि जब हमने रिसर्च की तो एलडीए के लॉज में ऑलरेडी मौजूद था एक एक्सेसिबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि हर जगह रैम्प और डिसेबल टॉयलेट होना चाहिए, और रैम्प बड़ी स्पेसिफाई उन्होंने करके दी थी कि उसकी क्या ग्रेडियंट होना चाहिए, कितनी इंक्लाइन, कितनी चौड़ी, ताकि एक कंफर्टेबली लोग इंडिपेंडेंटली उसको यूज कर सकें। But unfortunately like any other law वो इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा था। बस पहले हमने एक पिटिशन की, उसके दो साल हम हाई कोर्ट के चक्कर लगाते रहे। हाई कोर्ट में खुद तीन सीढ़ियां थी, मैं एक साल सीढ़ियों से उठ उठवा के कोई ना कोई मदद करके जाते थे, किसी से रिक्वेस्ट करते थे कि प्लीज हेल्प करते, तो जाती थी। तो साल के बाद एक गार्ड आया, उसने कहा आप यहाँ से क्यों आ रहे हैं, आगे तो रैंप है। <laughs> तो हमने कहा अच्छा, हम साल से हम ही इतनी ज्यादा लोगों को भी तंग कर रहे हैं, खुद भी तंग हो रहे हैं। खैर एनीवे वो पहली पिटिशन तो अनफॉर्चुनेटली um, हमारे यहाँ एक मिसकंसेप्शन है कि सारी डिसेबिलिटीज एक तरह की हैं, और एक um, बड़ी ब्रॉड सी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई जिसमें लिखा हुआ था कि डिफरेंटली एबल्ड पर्सन, एक पर्सन विद डिसेबिलिटी को कोई भी इशू हो, कोई भी उनकी प्रॉब्लम हो, तो कोर्ट का दरवाजा हमेशा खुला है उनके लिए। तो बस आ, फिर हमने एक, एक और पिटिशन शुरू की, दायर की लाहौर हाई कोर्ट में, और जिसको हमने बहुत ब्रॉड रखा। हमने सिर्फ अपने फिजिकल मोबिलिटी, फिजिकल डिसेबिलिटी से रिलेटेड एक्सेस नहीं मांगा, बल्कि हमने people with all kinds of disabilities को अपनी पिटिशन में ऐड किया कि उन सब के लिए फैसिलिटीज होनी चाहिए ताकि वो एक खुद मुख्तार, एक इंडिपेंडेंट, एक लाइफ गुजार सकें, जो कि उनका बेसिक राइट है। जो राइट आपका है वही राइट मेरा भी है। और बस हम इस दफ़ा बहुत लकी थे कि हमारी पिटिशन जस्टिस जवाद हसन की कोर्ट में लगी, और बस वहां से जिसे कहते हैं ना, एक कदम हमने उठाया था, बाकी रास्ता अल्लाह मियाँ ने बना दिया। और बस वहां से सिलसिला शुरू हुआ। जज साहब ने हमें, ऑनरेबल जज ने हमें ना सिर्फ हमें जो हमने मांगा था दिया, बल्कि he went above and beyond. उन्होंने, हम रैंप मांगने गए थे और उन्होंने हमें एक पूरा लॉ हमें बनवा के दिया।
आपने बिल्कुल सही कहा जब आप ये कह रही हैं कि ये कानून जो है ये बहुत बड़ा एक विन विन है, because at the end of the day इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये हुआ है कि अब हमारे पास एक पेपर पे, एक जगह पे जो है ये तमाम राइट्स जो हैं वो कोडिफाइड है। आपने बड़ी डीपली इस कानून पे काम किया, आप कमेटी का भी पार्ट थे जिसने ड्राफ्ट भी किया और फिर वेट भी किया इस कानून को। तो ओवरऑल जब हम इस कानून को एनालाइज करते हैं तो प्रैक्टिकली इस कानून में अब क्या नया है, because काफ़ी ऐसी भी चीज़ें हैं जिनका सना ने भी you know हवाला दिया जो कि ऑलरेडी मौजूद थी। मतलब अगर हम जाते हैं जुडिशल प्रेसिडेंट्स की हिस्ट्री में तो ऐसे भी राइट्स थे जो कि ऑलरेडी लोगों के पास मौजूद थे, तो फिर इस कानून के आने की वजह से अब लोगों को क्या फ़ायदा होगा?
इसमें दो बातें हैं। इससे पहले कि इस तरह का कोई कानून गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने पास नहीं किया हुआ था, जो भी प्रेसिडेंट्स थे वो अदालती फैसले थे। जब अदालती फैसले होते हैं ना, उनमें एज अ कॉमन लॉ कानून तो डेवलप हो जाता है, लेकिन गवर्नमेंट उसकी ओनरशिप नहीं लेती, because जब तक गवर्नमेंट ओनरशिप नहीं लेगी तो executive branch will not come into action.
और फिर जब इसके ऊपर जब कवानीन बनेंगे और इसकी इंटरप्रिटेशन होगी तो लॉ मज़ीद डेवलप होगा।
हम्म।
इससे आने से एटलीस्ट जो अभी हो रहा है और आपके जो शो से हो रहा है, लोगों में अवेयरनेस ही नहीं है।
हम्म।
Even with people with special abilities, for example ये कवानीन और जो जजमेंट्स भी वही कहते हैं कि इन लोगों को आप डिसेबल ना कहें, these are not disabled people, these are differently abled people, these are people with special abilities.
बिल्कुल। बिल्कुल, differently abled. hmm. बिल्कुल।
तो जिससे पहली बात ही जब आप किसी को डिसेबल कर देते हैं, the very word, the very negative connotation of the word disable means कि आप उसको सोसाइटी से आउस्ट कर देते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, एक्सक्लूड कर देते हैं।
इस लॉ का जो प्राइमरी मकसद है वो ये है कि उन लोगों को एट पार लाया जाए।
हम्म। जी बिल्कुल हारिस साहब, लेकिन मैं चाहूँगी कि लोगों की आप you know इस कानून के ऊपर रहनुमाई करें। ये कानून जो है बहुत ज़्यादा राइट्स देता है डिफरेंटली एबल्ड लोगों को। मिसाल के तौर पे कहता है कि डिसेबिलिटी इटसेल्फ को बड़ा ब्रॉडली डिफाइन किया जाएगा, ज़रूरी नहीं कि एक शख्स जो है वो फिजिकली डिसेबल्ड हो तो ही वो डिसेबल्ड कंसिडर किया जाएगा। इसी तरह से कानून ये भी कहता है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाएगी, उनका राइट टू प्रिवेसी जो है उसको रिस्पेक्ट किया जाएगा। लेकिन एज ए लॉयर जब आप इस कानून को स्टडी करते हैं तो आप क्या समझते हैं कि वो कौन से राइट्स हैं जो कंपेयर टू the others ज़्यादा इंपॉर्टेंट है?
जी, मेरे हिसाब से जो सबसे इम्पोर्टेंट राइट है वो है राइट टू एम्प्लॉयमेंट।
हम्म।
बहुत सा मसला जो स्पेशली एबल्ड लोगों को होता है वो ये है कि एम्प्लॉयर इनको नौकरी पे नहीं रखता। Not only employers in the private sector but employers in the public sector.
hmm. हम्म।
बहुत से ऐसे केसेस आए जहाँ पे टीचर्स ने अप्लाई किया, लॉयर्स ने लॉ फर्म्स में अप्लाई किया, उन्होंने नहीं रखा।
जी।
ये लॉ उन पे पेनल्टी इंपोज करता है कि जिस तरह आपने वर्ड इस्तेमाल किया डिस्क्रिमिनेट, किसी भी दो बंदों को on the basis of their ability और डिसेबिलिटी कोई एम्प्लॉयर डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता।
हम्म। बिल्कुल।
और अगर डिस्क्रिमिनेट करेगा तो अब गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इस पे सजाएं दी हैं जो अब एक जी, सजाएं इसके अंदर आपको एक लाख रुपए से पांच लाख रुपए तक जुर्माना हो सकता है, और अगर आप रिपीट ऑफेंडर हैं तो फिर उसके बाद बार बार जुर्माना होगा आपको।
हम्म। क्योंकि सजाएं क्या हैं ये भी बताएं। हम्म। हम्म।
सो ये अगर एनफोर्समेंट आ गई और पीपल विद स्पेशल एबिलिटीज अगर इसमें जाकर कंप्लेन उन्होंने फाइल की कि I was not given a job just because I was specially abled and another person with similar qualification was given a job, तो जब तक ये सजाएं इंप्लीमेंट नहीं होंगी, एम्प्लॉयर्स के आप जैसे शोज के जरिए एम्प्लॉयर्स को भी पता लगेगा और लोगों को भी अपने हकूक का पता लगेगा।
hmm. हम्म। बिल्कुल, ख़ास तौर पे वो स्ट्रेटा ऑफ the society जिनको ये डायरेक्टली इम्पैक्ट करता है। आपका फर्स्ट हैंड नैरेटिव रादर लेना चाहूँगी। अब देखिए, बिल्कुल सही कहा बैरिस्टर साहब ने कि इम्प्लीमेंटेशन जो है वो हमारा की फोकस होना चाहिए, because कवानीन तो अपनी जगह आ जाते हैं, लेकिन जब हम इम्प्लीमेंटेशन की भी बात करते हैं, ठीक है, अब जिस तरह के कानून इटसेल्फ को आप देखें, कानून बड़े वाज़ेह तौर पर कहता है कि आपने इंश्योर करनी है एक्सेसिबिलिटी डिफरेंटली एबल्ड लोगों की इन पब्लिक स्पेसेस, चाहे वो रोड्स हों, स्ट्रीट्स हों, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन हो या हॉस्पिटल्स हों फॉर that matter. लेकिन फिर सवाल वही आता है कि आप इसको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे? क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप हर जगह रैम्प्स रखेंगे, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के रिमोट एंड रूरल एरियाज में? अर्बन सिटीज़ में तो चलें, I hope implementation जो है कुछ हद तक हो भी रही है, मजीद भी हो जाएगी, लेकिन फिर हमारे पास इम्प्लीमेंटेशन के मॉनिटरिंग मैकेनिज्म्स क्या हैं इस बात को इंश्योर करने के लिए कि कानून को जो है वो in letter and spirit implement किया जा रहा है?
तीन चार चीज़ें हैं इसके अंदर देखने के लिए। नंबर एक, पाकिस्तान या दुनिया का कोई भी मुल्क हो, वहाँ पर जब कानून किसी तरह से भी इम्प्लीमेंट होता है तो मैकेनिज्म्स बनाए जाते हैं। तो जो भी टाउन काउंसिल होती है, बॉडी होती है या पुलिस होती है, जब उनके पास कंप्लेंट जाती है वो री इन्फोर्समेंट मैकेनिज्म्स के साथ उस चीज़ को इन्फोर्स कराते हैं। तो मैं समझता हूँ कि अब इसके लिए जिस तरह बैरिस्टर साहब ने पहले फरमाया, अवेयरनेस पहला स्टेप है। जब लोग कंप्लेन करेंगे तो वहां से इम्प्लीमेंटेशन का आगाज होगा, क्योंकि एक डेटरेंस के तौर पे एक्ट करेगी ये चीज़।
हम्म।
दूसरी चीज़, रैंप्स बनाने की जहां तक आपने बात की, ऑब्वियसली बहुत कॉस्ट इफेक्टिव काम करने की ज़रूरत है हमें इस वक्त।
हम्म।
और दुनिया में एक कॉन्सेप्ट पे इस वक्त आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रही है, इसको कहते हैं targeted resourcing, specially when it comes down to accessibility.
hmm.
Targeted resourcing का मतलब ये होता है कि जब आप वेट करते हैं, सेंसस कराते हैं, आपको नजर आता है कुछ एरियाज डिसेबिलिटी के हॉटस्पॉट्स होते हैं, आप वहां पर तादाद में डिसेबल्ड लोग ज्यादा मौजूद होते हैं, वहां पर आप टारगेटेड डेवलपमेंट पहले करते हैं, उसके बाद उन एरियाज की तरफ आप जाते हैं जहां पर डेवलपमेंट की जरूरत कम है।
जी।
लेकिन आप किसी एरिया को एक्सक्लूड नहीं करते, लेकिन आप बीमारी का इलाज या वहां से उस बीमारी को जड़ से पकड़ने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन लोगों को उस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत होती है।
हम्म। हम्म। जी।
तीसरी चीज, रियासत अकेली अपने कंधों पर यह बोझ नहीं उठा सकती, हमारे निजी इदारों को भी अपना किरदार अदा करने की बहुत ज्यादा जरूरत है।
हम्म।
उनको आपके सामने प्राइमरीली कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू स्टेट के साथ इन कोलैबोरेशन फंड्स और इस तरह की चीजें प्रोवाइड करने की, यस, प्रोवाइड करने की जरूरत है ताकि ये कोलैबोरेटिव स्टेप्स के थ्रू ये इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट हो।
बिल्कुल। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स, हाँ बिल्कुल। बिल्कुल जी। अच्छा, मैं चाहूँगी एक और very important provision of this act जो कि बेसिकली रिलेट करता है एजुकेशन से, बड़े ही कैटेगोरिकली कहता है कि जहाँ पे आप ये कह रहे हैं कि आपने डिफरेंटली एबल्ड लोगों को एजुकेशन फराहम करनी है, वहाँ पे आपने ये इंश्योर करना है कि उस एजुकेशन में जो है बराबरी हो, उसमें इक्विटी हो। अच्छा, इसमें कैटेगोरिकली ये भी कहा गया है कि अगेन जहाँ पे आप इस तरह की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं वहाँ पे किसी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, बल्कि अगर कोई शख्स डिफरेंटली एबल्ड है तो आप उनको हॉस्टल्स में अकोमोडेट करने के भी हवाले से कंसेशंस दे सकते हैं। अब देखिए, अगेन ऑन पेपर ये एक बहुत प्रोग्रेसिव स्टेप है। आपका बेनिफिट रहा है कि आपने पाकिस्तान से भी तालीम हासिल की, फिर आप अमेरिका भी गए, वहाँ से आपने अपनी लॉ डिग्री को फर्दर परसू किया। तो जब आप कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट करते हैं पाकिस्तान को, पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम को, specially for differently abled persons like yourself, तो आप क्या समझते हैं कि इस तरह के प्रोविजंस को इम्प्लीमेंट करने के लिए वो क्या इकदाम हैं जो हमें लेने चाहिए? Because again Ali, फिर ये डिबेट जो है ये सिर्फ एजुकेशन सिस्टम के ऊपर नहीं आई, इसमें सोसाइटी भी इन्वॉल्व हो गई।
यूएनसीआरपीडी से इस कानून तक, पाकिस्तान एक रैटिफायर है यूएनसीआरपीडी का।
हम्म।
इस कानून को अगर आप एनालाइज करें तो उधर भी इक्विटी की बात की गई है। सबसे प्राइमरी चीज, जब भी किसी कानून की इंप्लीमेंटेशन की बात होती है तो सब्जेक्टिवली चीजों को देखना होता है।
जी।
मुझे नजर क्या आता है कि हमारे माशरे और वेस्ट के अंदर जो प्राइमरी डिफरेंस है, क्योंकि एडीए को अगर आप एनालाइज करें, एडीए को पढ़ें, तो वो सब्जेक्टिविटी को बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से डील करने की कोशिश करता है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर हमने इक्विटी का वर्ड इस्तेमाल किया, ये बड़ी अच्छी बात है, लेकिन मसला ये है कि डिसेबिलिटी के अंदर भी बहुत ज्यादा स्पेक्ट्रम्स हैं। अब मैं विजुअली इंपेयर्ड इंसान हूँ, मैं जॉज या ब्रेल को उतने अच्छे से नहीं यूज करता, स्क्राइब को कर, कर सकता हूँ क्योंकि मैंने एक नॉर्मल स्कूल में पढ़ा है।
हम्म। हम्म।
कंपैरेटिवली कोई इंसान जो एक स्पेशल स्कूल में पढ़ा है वो ब्रेल का इस्तेमाल बेहतर करेगा।
हम्म।
मैं अपनी डिसेबिलिटी से रिलेटेड आपको चीजें बताने की कोशिश कर रहा हूँ।
बिल्कुल, बिल्कुल जी।
तो जब आपने स्ट्रीम लाइनिंग करनी है तो आपको सब्जेक्टिवली हर इंसान को डील करने की जरूरत है, जिस तरह से वेस्ट में हो रहा है।
हम्म। मजीद आप कुछ ऐड करना चाहेंगे?
जी फातिमा, इसके अंदर अली ने बात की रैंप्स की और आपने भी उसका जिक्र किया। इनिशियली रैंप्स भी लोगों को आज लगता है कि एक एडिशनल कॉस्ट है। बहुत सी बिल्डिंग्स कहते हैं कि जी रैंप्स क्यों बनाए, क्योंकि पर्सन विद स्पेशल एबिलिटीज उन बिल्डिंग्स में कितने आते होंगे, एक परसेंट, दो परसेंट।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो हमने चीज नॉर्मलाइज करनी है कि ये एडिशनल कॉस्ट नहीं है, ये मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स है। It's a change of a mindset.
बिल्कुल।
जिस तरह फायर एग्जिट्स या फायर हैजर्ड्स एक जमाने में बिल्डिंग्स में कंपलसरी हुए तो कैपिटलिस्ट कमर्शियल वर्ल्ड ने कहा जी ये हम क्यों ऐड करें, लेकिन now it's become a norm.
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
बाहर वेस्ट के अंदर कोई बिल्डिंग लॉज इतने स्ट्रिक्ट हैं कि जहां पर भी सीढ़ियां होंगी वहां पे either they have to provide a lift और अ रैंप।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो जब तक, और इस लॉ ने भी इन चीजों को कंपलसरी किया, बट
बिल्कुल। लेकिन वही वाली बात है, इतना टाइम लग गया ना। देखें बाहर तो हम ये देख रहे हैं चीज़ें कब से इवॉल्व होती हुई आ रही हैं, लेकिन वही वाली बात बेटर लेट देन नेवर। अच्छा, आप ही की बात को बेसिकली आगे बढ़ाते हुए जब हम बात कर रहे हैं राइट टू सर्टिफिकेशन की, जो कि ये कानून बड़े कैटेगोरिकली एड्रेस करता है, तो इसमें आप नाजरीन की इस बात पर रहनुमाई करें कि जब हम बात करते हैं डिसेबिलिटी को डिफाइन करने के हवाले से, तो इस हवाले से किस तरह से ये चीज़ सर्टिफाई की जाएगी कि हाँ भाई इस केस में ये शख्स जो है वो डिफरेंटली एबल्ड है और इस केस में नहीं है, मतलब वो लिटमस टेस्ट क्या होगा?
जी, इस कानून के अंदर एक बोर्ड तो बना हुआ है, लेकिन ये एक बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट सवाल है क्योंकि किसी डिसेबल बंदे का राइट ना लिया जाए कोई ऐसा बंदा जो परफेक्टली एबल्ड है।
हम्म, हम्म,
फॉर एग्जाम्पल, जिस तरह अली ने बात की, अली is visually impaired. बहुत से ऐसे केसेस अदालतों में भी हमारे पास आए हैं जहां पर बंदा विजुअली इम्पेयर्ड नहीं है और वो सर्टिफिकेट ले आया।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
अब ये जो बोर्ड है ये क्या करेगा, फॉर एग्जांपल डिफरेंट डिसेबिलिटीज के चेक करने के डिफरेंट टेस्ट हैं। For example if you are visually impaired they send you to a special doctor, they see के ये एबिलिटी इसकी विजुअल इंपेयरमेंट किस हद तक है।
hmm,
Some people are absolutely impaired but some people are not that they can see but not that clearly, वो एज एन एक्सक्यूज यूज कर सकते।
बिल्कुल। और वो as an excuse use कर रहे होते हैं। हाँ।
तो इसके अंदर फिर वो बोर्ड पूरा बैठेगा, डॉक्टर्स बैठेंगे and then they give you certification.
हम्म,
जिस तरह आपने एक बात की, लेकिन ये certification is normally given for a year और इसका फिर एनुअल रिन्यूअल होता है और टू चेक।
हम्म, बिल्कुल, because constant आपको रीवैल्यूएट तो करना पड़ेगा ना।
जी
ये हो सकता है कि आज एक शख्स जो है वो बीमार हो, डिफरेंटली एबल्ड हो, लेकिन कल वो उसे रिकवर कर जाए, वो फिर भी कानून का गलत इस्तेमाल कर रहा हो।
जी, और इस पे सुप्रीम कोर्ट ने खासतौर पे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग जजमेंट दी है।
बिल्कुल। हम्म,
उन्होंने कहा जितना भी आप कोटा स्पेशली एबल्ड का रखेंगे, ये quota in addition to the normal quota है।
हम्म,
एक बड़ी कंफ्यूजन आ गई कि let's say अगर एक डिसेबल का कोटा टू परसेंट है तो अगर वो थ्री परसेंट लोग भी क्वालिफाई कर जाते थे तो वो उनको नौकरी नहीं देते थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पहले वो नॉर्मल लोगों के साथ कंपीट करेंगे, अगर वो ऑन मेरिट नॉर्मल लोगों से भी बेहतर कर लेते हैं तो वो नॉर्मल कोटे में जाएंगे।
बिल्कुल
And in in addition that's a fallback.
जाएंगे, वरना in addition to that होगा। बिल्कुल।
Back protection given to them.
बिल्कुल। सना, आपसे बेसिकली ये जानना चाहूँगी कि जब हम इस कानून की बात करते हैं तो हम अंडरस्टैंड करते हैं कि ये कानून जो है मुख्तलिफ राइट्स देता है you know differently able लोगों को, लेकिन as a disability rights activist yourself आप क्या समझती हैं कि वो कौन से सब्सटैंसिव प्रोविजंस हैं जिनका सबसे ज़्यादा फार रीचिंग इम्पैक्ट होगा?
ये जो लॉ है the Punjab Empowerment of Persons with Disabilities Act 2022, मेरी नज़र में तो एक बहुत very it is a very comprehensive piece of legislation जिसमें हमने बड़ी मेहनत की है, जिसमें पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि हर तरह का स्टेक होल्डर, हर तरह का affected party was a part इस प्रोसेस के जब ये सारा लॉ बना। और पहली दफ़ा हमने I think ऐसा होता नहीं है, बड़ा कम हुआ है कि जो कंसर्न पार्टी थी, यानी कि पीपल विद डिसेबिलिटीज, वो खुद इस पार्ट थे इस लॉ में, उनका फीडबैक लिया गया, उनके इश्यूज को समझा गया, उनके ऊपर अमल किया गया और उनको जितना हो सका बेस्ट तरीके से इनकॉर्पोरेट किया इस लॉ में। और इस लॉ की एक एक दो पॉइंट्स जो मेरे तो अपने बड़े फेवरेट हैं, जो मैं बड़ी उसमें इंसिस्टेंट थी कि हम घुसाएंगे अंदर, इसमें हमने ना सिर्फ विजिबल डिसेबिलिटीज को ऐड किया है मगर इनविजिबल डिसेबिलिटीज को भी किया है। हमने डेफिनेशन जो होती है एक डिसेबिलिटी की उसको बहुत वाइड रखा है ताकि वो हर तरह की डिसेबिलिटी को कवर करे जो हमें अभी पता है और फ्यूचर में जो ऐड हो सकेंगी। तो इसमें हमने प्री नेटल, एक बच्चे के पैदा होने से पहले ही स्क्रीनिंग्स हुए और अगर पता लग जाए कि इसमें कोई डिसेबिलिटी है तो आगे का रोड मैप क्या होगा वो भी इसमें कवर हुआ है, from the right to education to right to even participate in politics तक uh, हमने डाला है। इसमें सारे राइट्स, बेशक हमारी कॉन्स्टिट्यूशन हमें गारंटी करती है, मगर फिर भी हमने इसको स्ट्रेस करने के लिए हर राइट को क्लियरली डिफाइन किया है इस एक्ट में।
बिल्कुल जी, और इसमें एक चीज़ मैं ऐड करती चलूँ, इसमें जब हम बात करें राइट टू पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, इसमें स्पेसिफिकली राइट टू वोट का भी राइट ऑफ कोर्स दिया गया है। Coming towards the end of the show, आपसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं चाहूँगी before we conclude today show, overall तो हमने बात की इस कानून की जो कि इन इटसेल्फ बड़ा प्रोग्रेसिव है। इससे पहले भी हम समझते हैं कि एक नहीं बल्कि वेरियस इंपॉर्टेंट जजमेंट्स आई हुई हैं, ठीक है, कुछ आपकी भी मुझे याद है रिपोर्टेड जजमेंट्स हैं इस हवाले से। लेकिन जब हम एक मवाजना करते हैं पाकिस्तान का बतौर एक मुल्क compare to the other countries, तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान फिर किस एंड ऑफ the spectrum पे है with regards to disability rights?
जी, अभी हम we are improving, लेकिन हम अभी बहुत पीछे हैं। जिस तरह वेस्ट के अंदर if you are disable you get certain stipend from the government, the government will take care of you, they will take care of your employment, they will make sure that you are employed, they will make sure कि अगर आपको घर वाले नहीं रख रहे, there are special homes where you can go and live a very reasonable good life.
Hmm Ji.
They will provide you with those automatic wheelchairs. आपको व्हीलचेयर चलाने के लिए भी किसी की असिस्टेंस नहीं चाहिए।
हम्म
बट अभी यहाँ पर तो इफ एक नॉर्मल बंदे की जिंदगी बहुत मुश्किल है, एक disable, we we have a long way to go अभी डिसेबिलिटी लॉज को बनाना बना तो लिया बट अभी उसकी इम्प्लीमेंटेशन में वेस्ट से we are far behind.
बिल्कुल, so definitely this is something that we need to work upon. आपकी तरफ आऊँगी अली, आपसे बेसिकली जानना चाहूँगी कि जहाँ पे हम ओवरऑल बात कर रहे हैं डिसेबिलिटी लॉज की, उनकी इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन के बारे में भी हमने बात की, वहाँ पे आपको नहीं लगता है कि यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी हम जैसे वकला पर भी लाई करती है, हम तीनों यहाँ पे जो बैठे हुए हैं हम सब लॉयर्स हैं, बल्कि सना भी फॉर that matter, तो कितना ज़रूरी है कि हमारा एक लीगल प्रोफेशन जिसकी प्रेमाइस ही इक्वालिटी के ऊपर है वो इटसेल्फ डिसेबिलिटी इंक्लूसिव भी हो?
ये तो बहुत ज़रूरी चीज़ है, इस ये तो एक अनडिनाइबल बात है। अब मैं अपनी बात का आगाज़ साकिब निसार जजमेंट जो कि जस्टिस यूसुफ सलीम के ऊपर हुई थी, जब उन्होंने सिविल जज के एग्जाम में सेकंड पोजीशन ली and he was not allowed to actually become the civil judge.
हम्म।
फिर साकिब निसार साहब का सुओ मोटो था और उन्होंने he allowed him to become the civil judge. तो उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर मुझे ये लगता है कि हर फैसेट से, क्योंकि हम कानून बनाने के जिम्मेदार हैं और मैं इस कम्युनिटी का पार्ट होकर ये बात कहना चाहता हूँ कि आज जो जितने भी कुछ वकला मौजूद हैं, जितनों से भी मेरी अपनी गुफ्तगू हुई है, मैं ये हारिस भाई के साथ भी बैठा हुआ था, स्पोक टू हिम, यहाँ पर लोग रेडी हैं लोगों को जॉब्स देने के लिए, लोगों को इंक्लूसिवली इनकलकेट करने के लिए, लेकिन ये भी सफ़र हमारा बहुत लंबा है।
हम्म। हम्म।
हमने इन लोगों के दस्ते बाजू बनना है अभी के लिए।
हम्म।
इंशाल्लाह इन द फ्यूचर ये लोग अपना खुद स्टैंड लेंगे, they will be, be very very reasonable and competent. लेकिन ऑब्वियसली जो इनिशियल पुश होता है जब कोई भी सोसाइटी के अंदर आ, आपकी सब सेक्शन ऑप्रेस्ड होता है, उसको ऊपर लाने के लिए आपको एक अफर्मेटिव एक्टिव इनिशियल पुश देने की ज़रूरत है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन हमें डिपेंडेंसी कल्चर की तरफ नहीं जाना, हमें हर फैसेट इन सोसाइटी के अंदर सेल्फ सस्टेनेबिलिटी कल्चर की तरफ जाना है।
हम्म। जिसमें मेरा ख्याल है बहुत एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये भी होगा कि डिफरेंटली एबल लोगों को अपनी भी स्किल डेवलपमेंट पे काम करना चाहिए, बिकॉज आप सिर्फ तभी चीज़ों को सही कर सकते हैं जब आप अपना घर इन ऑर्डर जो है उसको प्लेस करें।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैम यहाँ पर यह है कि यहाँ पर जो कम्युनिटी है ना डिसेबल्ड, उनको मैं इस चीज़ पे ब्लेम करूंगा कि वो हमेशा किसी की तरफ देखते हैं।
हम्म।
मुझे ये लगता है कि माशरे में आपको किसी की तरफ देखने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने आप को खुद देखें और आप खुद तरक्की के मराहिल तय कर सकते हैं। लाइक इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज भी आपके लिए खुद क्रिएट होंगी। शायद मैं एक प्रिविलेज से बात कर रहा हूँ, लेकिन मेरे पास मिसालें मौजूद है वेस्ट के अंदर भी, यहाँ पर भी, जो अपने लिए रूम क्रिएट कर लेते हैं।
Before we conclude today show, आपसे बेसिकली जानना चाहूँगी कि जहाँ पे हम इम्प्लीमेंटेशन को बेहतर बनाने की बात करें, वहाँ पे आप क्या समझती हैं कि आप जैसे डिसेबिलिटी राइट्स एडवोकेट का जो है वो क्या किरदार हो सकता है इस हवाले से? बिकॉज जनरली तो हमें of course as a society aim करना चाहिए कि हम लोगों को इस कानून के हवाले से ज़्यादा आगाह करें, हम कैपेसिटी बिल्डिंग पे काम करें लॉ इन्फोर्समेंट की, लेकिन इस तमाम प्रोसेस में आप जैसे लोग अपनी क्या कॉन्ट्रीब्यूशन जो है वो दे सकते हैं?
ये जो लॉ है इसमें हमने इतनी मेहनत की है कि मैं I don't think इसको हम बाकी लॉज की तरह वो ज़ाया होने देंगे कि वो इम्प्लीमेंट ना हो। What I plan जो मैं एनविजन करती हूँ और जो मैं उम्मीद करती हूँ and I hope I get to do that is that इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए हम बहुत पुश uh, करेंगे। एंड uh, खाली पुश करने का तरीका खाली एक बंदे से uh, करने से फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसलिए मेरा you know एक रिक्वेस्ट होगी different people with disabilities different abilities के लोगों को कि देखें लॉ तो आपका बन गया है you should know your rights you know your rights by now और जहाँ आपको लगता है कि आपके राइट्स आपको सही तरह नहीं दिए गए आप अपनी आवाज़ उठाएँ। क्योंकि जब तक हम अपने लिए अपनी आवाज़ नहीं उठाएँगे कोई और नहीं उठाएगा। सो, ये तो मेरी पर्सनल अपील है to people with different abilities कि आपके लिए एक राइट्स um, गारंटी हो गए हैं और इनको अब आप समझें इन पे अमल करें और जहाँ आपको लगता है कि आपके राइट्स को इन्फ्रिंज किया जा रहा है आपको नहीं मिले जा रहे आप अपनी आवाज़ उठाएँ। और um, अगर मेरी स्टोरी और मेरे इस पूरे जर्नी से कुछ सीखने को अगर आपको मिलता है तो ये सीखें कि कई दफ़ा एक आवाज़ भी काफ़ी होती है टू ब्रिंग रियल चेंज मुझे नहीं लगता था कि हमारी uh, एक जो कहानी जब हमारी शुरू होएगी we will end up till here हमने शुरू में अपनी विजन छोटा रखा हुआ था बट uh, अल्लाह मियाँ ने कदम किया और जैसे कहा जाता है एक कदम का सफ़र शुरू करो बाकी रास्ता खुद ही बनता जाएगा। तो इसमें I think हमारा अपना बहुत रोल है कि हम इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए अपनी आवाज़ बहुत उठाएँ और उसके लिए मेहनत करें। और इस लॉ को इसमें इतनी मेहनत हुई है इसको यूँ ही ज़ाया ना जाने दें। ये खाली एक रिटन थ्योरी में थ्योरेटिकल ना रहे। इसकी इम्प्लीमेंटेशन हो इसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हो ताकि हर इंसान को एक खुद मुख्तार डिग्निफाइड इंडिपेंडेंट लाइफ गुजारने का मौका मिले।
जी बिल्कुल। और इसी नोट पे अपने आज के प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। Thank you so much barrister साहब, thank you so much Ali, thank you so much Sana, आप तीनों की तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, आपने आज का हमारा ये शो देखा जिसमें हमारी एक कोशिश थी कि at a very basic level हम आपको बताएं कि पंजाब में रिसेंटली जो एक कानून पास हुआ है डिसेबिलिटी राइट्स के हवाले से, ये कानून क्या कहता है। अगर हम चाहते हैं कि हम इस कानून को इफेक्टिवली इम्प्लीमेंट करें तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम लोगों को at a very basic level इस कानून के बारे में एजुकेट करें। हम उनको ये बताएं कि जस्ट because एक शख्स जो है वो डिसेबल्ड है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो डिसेबल्ड है पर से, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि वो डिफरेंटली एबल्ड है। आज के लिए इतना ही, अगले हफ्ते तक के लिए अपनी मेज़बान फ़ातिमा शाहीन को इजाज़त दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। खुदा हाफ़िज़।